औके तो आज उसके आगे हमस्टाट करेंगे कल जो अमने पढ़ा था माइक्रोवेव के अंदर कल आम लोगोंने माइक्रोवेव के स्टार्टिंग कर दी थी और उस स्टार्टिंग के अधिया था आज देखते हम लोग microwave क्यों यूज में आई microwave से पहले ऐसा क्या था जो microwave का काम कर रहा था और अगर वो कर रहा था तो उसमें क्या दिक्कत आई तो वहां से हम शुरुबात करेंगे so question यह है write the symmetry and anti-symmetry between transmission line and wave guide तो wave guide से पहले जो structure follow रहा था जो आपकी microwave को propagate करवा रहा था वो था transmission line ठीक है so let's start with the transmission line एक बार में आपको visibility कर दूँ हो okay so I think the screen is showing you ठीक है हो गया ठीक है चलिए let's start with the discussion of the microwave तो यहां पर देखते हैं आप question जो रिखोगे मेरा question यह है पहली बात तो यह है कि microwave से पहले जो device था जो wave guide को sorry जो microwave को propagate करवा रहा था वो था transmission line so question is that write the symmetry and anti-symmetry between transmission line between transmission line and wave guide है ना हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वेवगाइड बट वेवगाइड जो आपकी unit है उसको start रहने से पहले यह तो पता हो कि वेवगाइड आई क्यू थी और इससे पहले क्या था transmission line था जो microwave को propagate करवाता था अब इन में समानता है वह असमानता है आपको दिखानी है ठीक है ना तो जो हम लोग इसका solution देंगे उसके अंदर पहले हम लिखाएंगे symmetry मतलब की similarities मतलब similarities जो भी समानता है वो सब तो पहले हम लिखते हैं encontrast apply similarities, similarities, similarities जो इन में समानता हैं पहले वह दिखा जिता है बतलब symmetricities जो भी , वहें है, शोना में समानता है वो क्या है number पहली समानता wave traveling in wave guide मतलब वेव गाइड में जो वेव ट्रेवल करती है लाइक माइक्ड वेव गाइड इसको मैं शॉट में डबलू जी लिख दूँ आपकी बार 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 लिखना नहीं पड़ेगा मुझे वेव गाइड है तुम लोग एक्जाम में डबलू जी मत लिखिया ना है ना वेवगईड यह अफवेश बॉस्ती थर फिर्व लास्ती जाद रस फिर फिर्व गाइड अफवर ग्व लास्ती है विल अटनेवेट टेड ट कि अटेनिवेट अटेनिवेट रोकावट रोक थाम उसका रुकना उसके ट्रेवलिंग में बाधा जो उत्पन होती है वह बाधा अटेनिवेशन के राती है अटेनिवेटेड एज इन एज इन ए ट्रांस्मिशन लाइन एज इन ए ट्रांस्मिशन लाइन इस इट कहने का मतलब यह जिस प्रकार से आपकी वेव वेव गाइड में ट्रेवल करती है उसके पास में फेज वेलास्टी होती है similarly transmission line में भी उसके पास में attenuation होता है similarly वहाँ पर फेज वेलास्टी होती है यह सेम तरीके से निकालते है दोनों में ठीक है ना फेज वेलास्टी और ट्रांस्मिशन चलना और रुकना चलना तो मतलब की फेज वेलास्टी हो गया उसके पास वेलास्टी है रुकना मतलब की ओधा मतलब attenuation तो यह सब सेंउ वे से होता है जेसे transmission में होता है नंबर दूसरा वेल रीच ओन दा वेल गाइड वें दावेत रीच कि तो पाईण ओ डो गाईड कि गए वें दावेल कि रीच टू दा एंड आफ द वेवगाईड जब आपकी वेवगाईड के अंत में पहुच जाती है इस रिफलेक्टेड तो वहां जाके वो रिफलेक्ट हो जाती है इस रिफलेक्टेड अनलेस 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 द लोड इंपिदेंस जो यह रिंदो यही सेम चीज़ सिमिलरली यही चीज किसमों ते ट्रांस्जर लाइन में भी होती है वहां भी अगर आपकी वेव ट्रांस्जर लाइन के अंत में पहुच जाएगी न तो रिफलेक्ट हो जाएगी दोनों में यही आपकी ट्रॉब्लाइग थ। अन्यूब्लाइग तछ प्रांस्जर प्रांस्जर शेंग प्रभ्यों प्रह़ोग में हुआ करें य्यक्षा है आज जैस्ट लाइब अब अब इस एक यह जो इस कि इन ट्रांस्मिशन लाइन दोनों में सेम विना विना काम करता है कि ट्रांस्मिशन लाइन में भी अगर कि रेगुलर्टी होगी मतलब की वेव सीधे रस्ते नहीं जाएगी टेडी मेरी कुछ इसमें समय घ्रांस्मिशन जैगा अपने स्ट्रेट लाइन पाथ को फॉल नहीं करेगी तो इंट के लाती ये तो वहां कहीं से भी वह बीच में से रिफ्लेक्ट को सकती है कि अब रौना में ज्प्रमें इना काम करता है रिफ्लेक्शन के लिए बच्चो था, reflected will can be eliminated, reflected will, reflected will, can be eliminated, by property of impedance matching by property of impedance matching by property of impedance matching as in a transmission line as in a transmission line अगर impedance match होता है तो आप reflected wave को बाहर निकाल सकते हो otherwise वो वहीं पर टक्राथी देगी वेव काईड़ ट्रास्जिन लाइन के अंदर ठीक है वेड बोथ इंसिदेंट एंड रिफ्लेक्टेड आर वेन वेड़ 10 इंसिदेंट ऑो स्कृटेड़स ऑन रिफ्लेक्टे। वेड़़न गृ सिंसिदे展 먼저 차 व्लेक्टेड लाइन वेड देथिया वेड देदेंट ब्रुशन वेड़ून इसमें एक वेव इंसिदेंट है फिर वही वेव रिफ्लेक्टेड भी हो गई तो इन में क्या हो गया तो यह स्टेंडिंग में बन जाएगी स्टेंडिंग में होती है ऐसी वेव जो अपनी एनर्जी को आगे फोवर्ड नहीं करती है उसे स्टेंडिंग वेव गोलता है वो किसी रीजन में कनफाइंड होती है एसी वेव जिसकी एनर्जी ट्रांस्मीट नहीं होती है किसी लिमिटेड वेल्यू के बाद वो किसी रीजन में कनफाइंड होती है उसे स्टेंडिंग वेव गोलता है जैसे म जाएगा दूसरी लड़की के पास उसके हाँ से वेव रिफ्लेक्ट होगे पहरी लड़की के पास जाएगा फिर यहां से रिफ्लेक्ट होगे यहां जाएगा तो यह एनरजी सी में तोरी स्टेंडिंग वे ओ स्टेंडिंग रिच एज एन एप्टांस्मिसिरा लाइं गोड टांस्मिशन लाइन की तरह है यहां भी हैसा होता है इस टेंडिंग विए बनती है एज इन टांसमिशन लाइं ओके इस इट नाव अब डिस्सिमिलर्टी की बात करते हैं आसमानता है क्या-क्या थी में दोनों गां तो नंबर दूसरा पॉइंट है डिस्सिमिलर्टी इस इन दोनों में क्या आसमानता है थी वेव गाइंड में और ट्रांसमिशन लाइन के अंदर कोई आया था क्या अभी क्लास के अंदर गेट खट खट आने के लिए ऐसा मुझे अभास हुआ किसी के आने की आहट थी है भी चलो कोई दिक्कत नहीं है आगे बढ़ते हैं अजग गया है नहीं यह लिखाओ वातना एडमिट तो मुझे लगा शायद किसी की एंट्री यह वोपने आप एडमिट हो गया होगी क्लास के अंदर भी एडमिट होना पुड़ता है चलो तो कहां पर आगे डिस्टिमिलेटी पर आ गए बलो तो डिस्टिमिलेटी इस क्या है so there are a cutoff value of the frequency number पहला रहा है दोनो में there is a cutoff frequency there is a cutoff value there is a cutoff value there is a cutoff value value, for the frequency, for the frequency, value of frequency, for the frequency, value of frequency, of the frequency, of the frequency, frequency cutoff by linear, there is a cutoff value of the frequency, for the transmission, for the transmission, depending upon the dimension, depending upon the dimension, and shape of view guide, and shape of, but transmission line, does not required, but this condition, is not required, for transmission line, but wave guide cable, on the same waves, which propagate the frequency of the frequency, for the frequency of the frequency, which means, cutoff frequency, so cutoff frequency, on the wave guide, is not required, but transmission line, if you add frequency, it will propagate करवादेगा, यह आपके एक्जाम में बहुत अच्छा question बनता है, CSIR Net में भी बनता है, और आपके MSC एक्जाम में भी एक question आता है, basically, कि cutoff frequency निकालो, wave guide के लिए, आपको कुछ parameter दे दी जाएंगे, आपको dimension दे दी जाएंगी, उन dimension को देखके, आपको यह पता करना है, कि wave guide की cutoff frequency कितनी है, और यह question आता है, इसलिए आप इसका ध्यान रखेंगे कि wave guide cutoff frequency कैसे निकालता है, कि requirement होती है, wave guide में cutoff frequency की, ठीक है, जैसे मालो किसी college में requirement होती है, 80% से नीचे की बच्चे नहीं लिए जाएंगे, वो cutoff frequency, cutoff percentage है, और आप बोलते भी को cutoff कितनी निकली है, कि इस नीचे की बच्चे नहीं आएंगे, wave guide भी cutoff निकालता है, कि इस frequency नीचे की frequency में लोग आई नहीं, और transmission line जो है, यह कोई भी frequency propagate काती है, मतलब wave guide एक अच्छा college है, transmission line एक local college है, जिसमें हर तरह की frequency आप लोग काम में ले सकते हो, तो transmission line वो चीज है, जिसमें हर तरह का बच्चा बढ़ सकता है, वो school है, वो college है, जहांपे हर बच्चा बढ़ीगा, कोई requirement नहीं cutoff की, दूसरा, only wave having frequency, यहां पर जगो दूसरा की AC में mix कर लो यह, यह इसी प्रोपर्टी का एक पार्ट है, इसको अलक से जरूत लिखने की, दूसरा पॉइंट यह है, only wave, वो wave, only wave, having frequency, having frequency, greater than cutoff frequency, greater than cutoff frequency, will be propagate, will be propagate, hence, waveguide act as a, hence, waveguide as a high pass filter, ठीके न, as a high pass filter, तुम लोगों ने electronic बढ़ा होगा, high pass filter के बारे में, चोटी-मोटी लोग frequency को रोग देता है, मतलब की high pass filter में, एक निश्चित cutoff frequency से ज्यादा की frequency ही pass हो पाती है, उससे कम की frequency pass नहीं होती है, उसे बोलते है high pass filter, और आपका waveguide बेसा ही है, कि एक निश्चित frequency से नीचे की frequency जो है, उसको पास नहीं करता है, बाकी को पास कर देता है, नमर दूसरा, इन टू लोस लाइन, टू लोस लेस ट्रांस्मिशन लाइन, यह इसी का ही पार्ट है, वालक से मतली हो, यह फिकमेसी dependent पार्ट है, जरूत नहीं इसको लिगने है लग से यह लिगलो, कि यह तो हमारा होगा वेव गाइड वाला सिस्टम, और ट्रांस्मिशन लाइन में क्या होता, वो बेलेखं़ो, इन अटू लोस लेस, तो मतली हो, इन अ लोस लेस, transmission line in a lossless transmission line all frequency can pass through all frequency can pass through मतलब कोई भी frequency pass हो सकती है यह कोई requirement नहीं है कि cut of frequency pass हो ठीक ना चलिए अगला point with the next point number two waveguide is a one conductor transmission system waveguide is a one conductor is the one conductor transmission system is a one conductor transmission system मतलब वेवगाइड जो है ना वो पूरा पूरा एक ही conductor से बना होता है पूरा एक ही material से बना होता है one conductor transmission system that is the whole body that is whole body that is whole body of waveguide act as a that is the whole body that is the whole body of waveguide acts as a grounded and waveguide through multiple reflection and waveguide और waveguide के अंदे जो wave होती हो प्रपगेड करती है multiple reflection के तो and waveguide through multiple reflection we have propagate through multiple reflection through multiple reflection from the walls of the waveguide from the walls of the waveguide from the walls of the waveguide ठीक है तो waveguide एक simple conductor से मिलके बना होता है और आप पता है conductor की प्रोपर्टी क्या होती है जिसे मालवी capacitor ये conductor है तो capacitor का ये बहाँवारा पार्ट गाउंडेट होता है तो ये भी एक single conductor के लाता है या देखना capacitor की दो प्लेटे मिलके एक conducting system बनाती है और उसको अपर grounded भी करता है ठीक उसी प्रकार से waveguide भी एक ऐसा है system जिसमें single एक body होती है जो single material की बनी होती है ट्रांस जिन लाइन में इसा नहीं होता उसमें आप दो या दो से ज्यादा material यूज में ले सकते हो ठीक है रहा और उसमें multiple reflection भी नहीं होता है इसमें इतनी walls भी नहीं होती हो सीधी होती है एकदम straight होती है ट्रांस जिन लाइन ठीक है अगला ये है लाइन लाइन लाइ신 लाइसआ है भी दानस कमझे लाइससrios में लिट से मिव सोयभी लाइससे होती है लाइससे हरी है अग ज्यादी है अगि सब्स्व लाइससे है लिया है लाइससट belki है नु चारी निजुस को सब्सक्राटल के लिख आर्यागिव शुलाट is a quite different from that is a quite different from that it is a quite different from that through full space through full space due to multiple reflection is कि ऐस्धर की जी कि तो मतलब के ने का यह की थोड़ी सी अलग होथी इसकी कि वेलोसटी एक्चिणी में वेव गाइड में जो फेज वेलोसिटी ओव तो ठीक है उसकी तर होती है यहां पर अप्लाश्टी पींती है यह वह वे योएड का थोड़ा डिफरेंट होता है जो यह से वह पर फोली स्पेस्ट सेच अगर वह ऑगां करेगी फूली स्क्राइब लाइन में वेद ट्रेवल करेगी तो उससे थोड़ा सा अलव होगा इसका ग्रूप लॉस्टी क्शेप्ट ठीके इन वेव गायड वी दिफाइन था वेव इंपिदेंस इन वेव गायड वी दिफाइन था युद्स i brief ।ध वी द्याड वी दिफाइन था वी दिफे दिफाइन थाड वीर्या व्य। इंपिदेंण स्वेविद बिद्स wave impedance, wave impedance which analogous to characteristic, which analogous to characteristic impedance, to characteristic impedance of two wire transmission lines, of transgenial of transmission line, the system of propagation in a wave, the system of propagation, the system of propagation in a wave guide, in a wave guide is according to field theory, is according to field theory, is according to field theory, जो भी field theory एक आप पड़ो गया आके जाके, उसके कोडिक मुरता इसका प्रोफो किशन, ठीकिना, बट इंदर ट्रांस्जिन लाइन, बट इन ट्रांस्मिशन लाइन, वी यूज सर्किट थेयरी, यह इन तरह इसमें, खेर यह कोईशन आपके 2010 में आयता, तो इस बार आने की संभावना बिल्कुल है, और यह फ्रिक्वेंटली आता भी नहीं है, बट फिर भी आपके से लिपस में हैं, तो आप लोग पढ़ोगे इस क्वेशन को, जितना याद है ठीक है, ठीक है, ठीक है, बट अब कल से प्यूरली mathematics चलेगी आपकी, मतलब derivations है, और कल वाली class बहुत important है आपकी, ठीक है, वो जो मैं कल बढ़ाऊंगा आपको question, वो exam में आना ही आना है, वो हमेशा आता है question, frequently आता है question, तो कल वाली class का question भी आप लोग मिश्मत करना, यह आज वाला question था, write the symmetry and anti-symmetry और यह एकदम सामझी की ज्यान जैसा question है, तो आप इसको सामझी की ज्यान पढ़ लेना और ध्यान रखना कि क्या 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 पॉइंट आपको लिखना है, क्या उसकी impedance वाला point लिखना है, phase velocity वाला point लिखना है, standing wave वाला point लिखना है, तो ऐसे points आप लोग को highlight कर ल दिसक्स करी, अलग-अलग properties होती है, अलग-अलग system की, तो वो भी आप लोग ध्यान रखेंगे, किस में कितना impedance है, किस का क्या system है, यह बात है हम लोगों को आज discuss करनी थी, यह पहला question था आपके syllabus का, और यह exam में मेरे इसाब सो नहीं आने वाला, क्योंकि यह बहुत साल पह पर्यावण विग्यान वाला question है, तो यह इसे question आपके exam में नहीं आते हैं, तो इसको आप लोग चाहो तो skip कर सकते हो, बट notes proper बनाईए आप, complete content आपके notes में होना चाहिए, इसलिए मैंने यह करवाया आज, ठीक है, आज बच्चे अगर कम होंगे तो ठीक है, पर उनको कोई इतना loss होगा नहीं, क्योंकि यह question आपके जिंदिगी का इतना महत्तुपूर्ट सवाल नहीं उत्पन्ने करता है, यह ना, बट कल जो मैं पढ़ाओंगा, वो confirm exam में आएगा, और वो हर बार आता है question, rectangular wayo guide, उसका description, क्या होती है, क्यू होती है, वो सारी बाते हम कल से discuss अके, बाई बाई